Hello Friends, कैसे हो आप? मैं हूँ शिल्पा और Lunch Time में आप सबका स्वागत है। तो आज हमने बनाई है anda kari, जो आपको बहुत पसंद आएगी क्योंकि इसको हमने एकदम मसालेदार और dhaba style बनाया है। लेकिन हमने इसमें बहुत ही कम खड़े मसाला डाले, फिर भी एकदम ऐसे मसालेदार बनी है जो आपको एकदम dhaba style का ही फ्लेवर आएगा। तो चलिए बनाते हैं आज इस रेसिपी को जो आपको बहुत पसंद आएगी और anda curry तो हर किसी को पसंद आती है।
Hello Friends, Lunch Time में आप सबका स्वागत है। तो चलिए बनाते हैं आज की नई रेसिपी।
तो यहाँ पे हमने तीन प्याज लिए हैं, दस से पंद्रह लहसुन की कलियाँ ली है और यहाँ पे मैंने अदरक लिया है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले प्याज को काट लेंगे और यहाँ पे मैंने एक चम्मच तेल लिया है, थोड़ा सा ही छोटा चम्मच, और इसमें हम प्याज डालेंगे और इनको अच्छे से भुनेंगे। और अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो जल्दी से मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियोज़ आपको टाइम पे मिल सके। तो हम प्याज को भून लेंगे अच्छे से जब तक ये सॉफ्ट नहीं हो जाते। यहाँ पे अब हम दस से पंद्रह लहसुन की कलियाँ डालेंगे और अदरक डालेंगे, इसको काट लिया है मैंने और इसको भी हम थोड़ी देर भूनेंगे। इस तरीके से अगर हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है और एकदम मसालेदार बनती है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा मसाला डालेंगे। इसके लिए मैंने एक चम्मच जीरा डाला है और एक चम्मच धनिया। खड़ा मसाला लेंगे। इसके लिए मैंने एक जावित्री लिए थोड़ा सा टुकड़ा और बड़ी इलायची, लौंग लिए हैं, छोटी इलायची और दालचीनी का टुकड़ा लिया छोटा। तो इसको हम डाल लेंगे और इसे भी मिक्स करके भून लेंगे थोड़ी देर। और अभी हम इसमें एक टमाटर डालेंगे काट के और इसको भी भून लेंगे। और अभी हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि ये टमाटर सॉफ्ट हो जाए। तो ऐसे ही हम एक दो मिनट के लिए इसको भूनेंगे। तो ये देखिए टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अभी हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए हमने प्लेट में निकाल लिया है और अभी हम इसे थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे और तब तक हम अंडे की तैयारी करेंगे। इसके लिए मैंने अंडे उबाल कर रख दिए थे और ये छिलके भी निकाल लिए हैं। तो इसको हम थोड़ा सा कट कर लेते हैं थोड़े से। तो हम ऐसे ही सभी अंडों को कट कर लेंगे।
आप किसी के, किसी भी टाइप के ऐसे कट कर सकते हो, मैं चाकू से कर रही हूँ। इस तरीके से कट करने से ग्रेवी अच्छे से अंदर तक जाती है और अंडा एकदम मसालेदार बन जाता है। तो ऐसे ही हम अंडे को कट कर लेंगे। आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो इस तरीके से हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए हम सभी अंडों को कट कर लिया है। तो हम अपने मसाले को देखते हैं। यहाँ पे मैंने तेज़पत्ता लिया है छोटे दो और इसको भी डाल लेंगे। तो ये हमारा मसाला ठंडा हो चुका है तो अभी हम इनको ग्राइंड कर लेंगे। तो मसाले को पॉट में डाल देते हैं। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी लिया है ताकि वो अच्छे से पेस्ट बन सके। तो हमने ग्राइंड कर लिया है तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में दो चम्मच तेल लिया है बड़ा और यहाँ पे हम अंडों को फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमें इनको फ्राई करना है। तो अभी हम इनको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। आप इसमें थोड़ा मसाला डाल के भी आप फ्राई कर सकते हो, लेकिन मैंने ऐसे ही फ्राई किया। तो यहाँ पे अभी मैं उसी तेल में अभी तड़का लगा रही हूँ तो इसके लिए मैंने दो तेज़पत्ते लिए हैं, थोड़ा सा एक चम्मच हल्दी पाउडर और डेढ़ चम्मच मिर्च पाउडर डाला है और इसे अभी मिक्स कर लेंगे और बस कुछ सेकंड के लिए हम इसको भून लेंगे। तो अभी हम इसमें मसाला डाल देंगे जल्दी से, ताकि हमारे मिर्च पाउडर वगैरह जले ना। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तरीके से अगर हम ग्रेवी बनाते हैं तो एकदम मसालेदार और dhaba style बनती है और इसका टेस्ट बहुत ही टेस्टी आता है। तो आप इसे ज़रूर बना के देखिएगा और मुझसे शेयर ज़रूर करिएगा। तो अभी हम इनको एक दो मिनट के लिए भूनते हैं ढक्कन लगा के। तो अभी हम चेक कर लेते हैं इसको और ऐसे पलटते रहेंगे।
हमें तब तक मसाले को पकाना है जब तक ऑयल छोड़ता नहीं मसाले को। तो ये देखिए हमारे मसाले अच्छे से भुन चुके हैं और ऑयल भी छूट चुका है। तो अभी हम इसमें एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे और आधा चम्मच गरम मसाला। कश्मीरी लाल मिर्च डालने से अच्छा सा कलर आता है एकदम सब्जी को। तो इसे भी मिक्स कर लेंगे हम। और इसमें अभी नमक डालेंगे एक चम्मच और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं तो अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी डालते हैं और इसकी एक ग्रेवी बनाएंगे अच्छे से। तो इसमें और थोड़ा पानी डालेंगे, मिक्स कर लेते हैं हम इसको और अभी इसको ढक के पकाएंगे थोड़ी देर के लिए। तो ये देखिए मस्त सा कलर आया है और ग्रेवी भी देखिए कितनी मस्त टेस्टी दिख रही है, एकदम मसालेदार। तो अभी हम इसमें अंडे डालेंगे और मिक्स कर लेंगे हम ग्रेवी को इसमें। ये ग्रेवी बहुत ही टेस्टी लगती है, आप इसे ज़रूर बना के देखिएगा। तो अभी हम इसे ढक के दो मिनट के लिए पकाएंगे। तो दो मिनट हो चुके हैं, अभी निकाल के देखते हैं। तो अंडों में अच्छे से मस, मसाला मिक्स हो गया है। तो अभी हम इसमें पानी डालेंगे, जितनी हमें ग्रेवी चाहिए सब्जी में उतना पानी डालेंगे हम। तो अभी हम इसे ढक लेते हैं और दो मिनट के लिए पकाएंगे। तो ये देखिए कितने टेस्टी और एकदम मसालेदार सब्जी बन गई है, एकदम ऑयल छोड़ दिया है सब्जी को, एकदम हमारी परफेक्ट ऐसे anda curry बन चुकी है जो ढाबा में मिलती है वैसे ही।
तो अभी हम इसमें थोड़ा गरम मसाला डालेंगे और थोड़ा सा धनिया डालेंगे कटा हुआ। तो ये हमारी सब्ज़ी बन चुकी है। आप इसे ज़रूर बना के देखिएगा, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। और आप इसे अगर एक बार बनाएंगे तो इसी टाइप के आप हमेशा बनाएंगे, ये बहुत ही खाने में टेस्टी लगती है। ये देखिए कितनी एकदम मसालेदार दिख रही है। ये जितनी दिखने में अच्छी लग रही है उतनी खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है। तो आपने देखा ही है हमने कितने कम मसाले डाले हैं, फिर भी एकदम ज़बरदस्त restaurant टाइप सब्जी बनती है। तो आप इस anda kari को ज़रूर बना के देखिए और मुझसे शेयर ज़रूर करिएगा कि आपको ये कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।